हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। तो आज का जो डिज़ाइन है ब्लाउज़ का बैक नेक डिज़ाइन रहेगा दोस्तों, और मैं इसमें आपको बहुत ही सिंपल तरीके से एक ब्लाउज़ को डेकोरेट करना बताने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें, जिससे नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। सब्सक्राइब का बटन आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज के डिज़ाइन के लिए मैंने कुछ सेमी सर्कुलर कट पीस तैयार करके रखे हुए हैं और ये मैं आपको पहले भी तैयार करना बता चुकी हूँ। तो सबसे पहले हम इसको तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर हमने करीब एक सवा इंच चौड़ाई इनकी रखी हुई है नीचे की तरफ से, ठीक है, और हमने इसको कट कर लिया और एक इंच इसकी चौड़ाई रखी है। बाकी आप अपने हिसाब से इसकी लंबाई चौड़ाई रख सकते हैं। दो फैब्रिक को हमने इस तरीके से रखा है और ये आ, कॉलर वाली पेस्टिंग होती है उसको मैंने आ, ये कट करके फैब्रिक पे स्टिक कर लिया है इस तरीके से, ठीक है। सेम इसी तरीके से आपको भी कर लेना है। और अगर ये देखिए इस तरीके से, अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग वाला नहीं है बुकरम तो आप यहाँ पर सिलाई करके भी इसको तैयार कर सकते हो। मैं दोनों तरीके से ये कटवर्क आपको बता चुकी हूँ, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने इसको सीधा कर लिया है और ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था नीचे की तरफ उसको हमने अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसको तैयार कर लिया है। तो इस तरीके से हमारा ये टेम्पल स्टाइल में कटवर्क तैयार हो जाएगा। ये देखिए, क्योंकि हमारा जो नेक है वो थोड़ा सा राउंडिश है तो उसमें इस तरीके से जो कटवर्क लगाते हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है, तो इसलिए हमने ये अलग से तैयार कर लिए हैं। तो जैसे कि आपने थंबनेल में देखा ही है कि हमने ये जो नेक बनाया है बैक का वो वी नेक है, राउंडिश वी है, ठीक है। राउंडिश वी में पहले ही आपको विस्तार से सारे कई वीडियोस में आपको बताया हुआ है। वी नेक जब भी बनाएं तो किस तरह की सावधानियां आपको रखनी होती हैं। तो यहाँ पर हमने ढाई इंच चौड़ाई रखी है और यहाँ पर हमने करीब तीन इंच रखा हुआ है इसकी चौड़ाई, ठीक है। और जो गहराई है हमारी वो हमने साढ़े दस इंच रखी हुई है। आप अपने हिसाब से इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। बैक से ओपन रहने वाला है ये ब्लाउज़। तो ये देखिए हमने यहाँ पर करीब साढ़े सोलह इंच रखा है, तो फोल्ड करने के बाद ये साढ़े चौदह इंच रह जाएगा। नीचे की तरफ से हम इसको दो इंच फोल्ड कर देंगे, ठीक। इसकी प्लीट्स के निशान भी मैं आपको पहले ही कई बार वीडियोस में बता चुकी हूँ। तो यहाँ पर हमने कट मार्क कर देना है दोनों साइड की प्लीट्स के लिए इस तरीके से, ठीक है। और जो ये हमने सेंटर पे ऊपर की तरफ से हमने इसमें 11 इंच लिया हुआ है। बस्ट पॉइंट आपने मेज़र कर लेना है। बस्ट पॉइंट मेज़र करने का तरीका मैं पहले ही बता चुकी हूँ, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से। और अगर आप मुझे कमेंट में बोलेंगे तो मैं आपको लिंक आई बटन में दे दूँगी।
तो ये देखिए अब हम इसकी कर लेंगे कटिंग। ये देखिए मार्किंग के ऊपर ही हम कट कर लेंगे। तो बैक साइड का हमारा ये सेट हो गया है और हम इसको बैक से ओपन रखने वाले हैं। तो यहाँ पर हम इसको बीच में से भी स्प्लिट कर देंगे, ठीक है। तो अब देखिए फ्रंट्स वाली जो साइड है वो हम प्रिंसेस कट स्टाइल में बनाने वाले हैं। तो ये हमने पहले से कट करके रखा हुआ है और फ्रंट साइड की जो नेक है वो मैंने पहले से मार्क करके रखी हुई है, ये पान शेप में रहेगी। ये देखिए इस तरीके से मैं थोड़ा सा डार्क करके दिखा रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। और ये हमने पहले से कट करके रखा हुआ है। तो अब हम नेक को भी कट कर देते हैं। ये देखिए, ठीक। तो हमारी नेक भी तैयार हो गई है फ्रंट बैक की। अब हम इनको तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले जो फ्रंट पार्ट है हमारा, इसको भी तैयार कर लेते हैं। दोनों साइज़ के प्रिंसेस कट जो हैं वो हम, ये देखिए इस तरीके से जो नेक है हमारा नज़र आने वाला है। यहाँ पर अब हम ये दोनों टुकड़े जोड़ेंगे प्रिंसेस कट स्टाइल में जो हमने कट करे हैं। इनको कटिंग और, और जो जोड़ने का तरीका है वो मैंने आपको पहले ही कई वीडियोस में बताया हुआ है। आप लिंक में जाकर देख सकते हैं। मैं एक दो वीडियोस के आपको दे दूँगी लिंक, जिसमें कि आप डीप नेक कैसे बनाएं, डीप नेक बनाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, तो वो आप देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से सेम इसी तरीके से जो दूसरी वाली साइड है वो भी हम जोड़ लेंगे यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर आपको खींचना बिल्कुल नहीं होता है, बहुत आराम से इसको बनाना है आपने। ये देखिए, ठीक। तो ये फ्रंट साइड हमारी तैयार हो गई है। अब यहाँ पर हम जो शोल्डर हैं वो जॉइन कर लेते हैं। बैक साइड के जो पार्ट्स हैं वो इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है। और इन दोनों को मिलाते हुए आपने सिलाई कर देनी है। यहाँ पर जोड़ते समय ध्यान रखना है कि जब भी हम डीप नेक बनाते हैं दोस्तों, तो जो शोल्डर है उसको आपने नेक साइड से थोड़ा सा डाउन करना है, ठीक है, इस तरीके से। तो अब देखिए जो पट्टी है हुक और आई की, वो हम जोड़ लेते हैं यहाँ पे इस तरीके से दोनों साइड पे। यहाँ पर आपने ध्यान रखना है जब भी हम बैक साइड पे ओपन बनाते हैं तो जो हुक वाली पट्टी है वो हमारी लेफ़्ट साइड पे आती है, ठीक है, इस तरीके से। हाँ, ये देखिए, ठीक है। तो आपने उसी तरीके से ज्वाइन करना है जैसे कि आ, मैंने कई वीडियोस में बताया हुआ है। यहाँ पर ये देखिए ज्वाइन हो गया। अब हम यहाँ पर आ, कोई भी मैचिंग कलर आप यूज़ कर सकते हो। और मैं जिस साड़ी के साथ बना रही हूँ उसमें वॉयलेट कलर के फ्लावर्स हैं, तो मैंने इस कलर की पाइपिंग इसमें लगा रही हूँ, ठीक है। तो ये देखिए वॉयलेट कलर की मैंने यहाँ पर पाइपिंग लगा दी है। और इसमें आज के डिज़ाइन में हम डोरी से भी कुछ करने वाले हैं, तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा एंड तक ज़रूर देखें। ये देखिए पान शेप का जो कॉर्न है वो आपने अच्छे से बनाना है। ये देखिए और इसी तरीके से पूरी जो हमारी पट्टी है पाइपिंग वाली अच्छे से लगानी है। एक पैर से ज़्यादा का यहाँ पे मार्जिन ना रखें दोस्तों, ठीक है। ये देखिए, ठीक। तो अब दूसरी साइड से इसको फोल्ड करके सिल लेना है। यहाँ पर आप चाहें तो हाथ से तुरपाई करके भी पाइपिंग तैयार कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से करने से क्या होता है, मशीन से तैयार करने में थोड़ा आसानी रहती है और जल्दी बन जाता है। ये देखिए, तो इसी तरीके से हमने पूरी जो पाइपिंग है पलट कर तैयार कर लेनी है। पाइपिंग बनाने का तरीका मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है और डोरी वाली पाइपिंग कैसे बनाते हैं वो भी मैंने आपको तरीका बताया हुआ है। ये देखिए हमारी जो पाइपिंग है लग के तैयार हो गई है। तो अब देखिए ये जो हमने कटवर्क बनाए थे तो हमें कुछ इस तरीके से लगाने हैं, हमें मेज़र करके देख लेने हैं सबसे पहले, ठीक है। तो अभी हम इनको रख देते हैं अलग और इसको स्टिच स्टिचिंग करना शुरू करते हैं। तो यहाँ नीचे की तरफ से आपने जो हुक पट्टी की जो चौड़ाई है उतना हिस्सा छोड़ देना है, करीब आधे पौने इंच का हिस्सा आपने छोड़ देना है। उसके बाद हम इसको लगाना शुरू करेंगे, ठीक है। ऐसे करके थोड़ा सा गैप रखना है यहाँ पर। ये देखिए अब यहाँ से हम इसको स्टिच करना शुरू करेंगे और जितना आपने एक्स्ट्रा रखना है बाहर की तरफ को उतना आपने आ, अपने हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हो, ठीक है। तो शोल्डर में जो बैक साइड है हम उधर ही ये वाला डिज़ाइन बनाएंगे, फ्रंट साइड को प्लेन रखेंगे, पान पान वाली शेप रहेगी, ठीक है। तो ये देखिए दोनों साइड पे जितने रिक्वायरमेंट हो उतने आप सेमी सर्कुलर बना सकते हो, यहाँ पे कट वर्क अपने सेट कर सकते हो। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। वैसे तो ये ऐसे भी अच्छा लग रहा है, लेकिन हम इसमें कुछ और आर एन डी करने वाले हैं। ये देखिए डोरी मैंने पहले से तैयार करके रखी हुई है। अब इस तरह से डोरी को फोल्ड करके तीन पत्तियां बनानी है और उसको सुई से सिलकर तैयार कर लेना है। आप चाहे तो इसको मशीन से भी सिलकर तैयार कर सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से आपने काफ़ी सारी कलियां बना लेनी है जो कि हमें रिक्वायरमेंट होने वाली है हमारे आज के डिज़ाइन में। तो अब देखिए पाइपिंग के बिल्कुल किनारे किनारे हम इसमें लेस भी लगा देते हैं, जिससे जो हमारा डिज़ाइन है वो और भी खूबसूरत होने वाला है। ये देखिए अब यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि जो हमारे सेमी सर्कुलर जो हैं वहाँ पर हमने इनको कैसे लगाना है। सबसे पहले जो हमारी आधे इंच चौड़ी लेस है, पहली वाली जो किनारी वाली साइड है वो आपने स्टिच कर लेनी है। जो पाइपिंग की तरफ से होगी वहाँ पर आपने अभी ये सिलाई लगानी है, ठीक है। इस तरीके से पान वाले शेप पे आपने ध्यान रखना है, जितना अच्छे से इसको घुमाकर लगाएंगे उतनी ही अच्छी शेप आने वाली है। बहुत प्यारा लगता है ये नेक जब हम पहनते हैं इसको।
ये देखिए, तो ये हमारा जो है कंप्लीट हो गया है। एक साइड की सिलाई है दोस्तों, ये ध्यान रखना है। अब देखिए वापस से हम उसी तरफ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर हमने ये जो फूल वाली पत्तियाँ बना के रखी थी डोरी से, तो यहाँ पर लेस के नीचे सेट कर देना है और जो हमारे सेमी सर्कुलर के बीच में जो स्पेस है वहाँ पर आपने इनको सेट करना है इस तरीके से, ठीक है। अब दूसरी साइड से ओवरऑल आपने सिलाई लगाते हुए आ जाना है वापस से बैक वाली साइड पे, ठीक। यहाँ पर फिर आपने वही पत्तियाँ सेट करनी है इस तरीके से। तो ये देखिए कितनी छोटी-छोटी चीज़ों से हमने एक सिंपल से ब्लाउज़ डिज़ाइन को इतना खूबसूरत बना दिया है। एकदम पार्टी वियर लुक हमारे ब्लाउज़ का आ चुका है, ठीक है। तो ये देखिए अब जो इसकी प्लेट्स है वो डाल लेते हैं और मैं इसको थोड़ा सा तैयार करके दिखाने वाली हूँ आपको। अभी मैंने बाजू वगैरह नहीं लगाई है इसमें। ये देखिए, तो मैंने साइड स्टिचिंग करने के बाद ये देखिए फ्रंट वाली जो साइड है इतनी खूबसूरत नज़र आ रही है और ये जो हमारी बैक साइड है वो भी देखिए कितनी खूबसूरत नज़र आ रही है, है ना। तो आज का जो डिज़ाइन है वो आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों, और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करें। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए खूबसूरत डिज़ाइन के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें। बाय बाय दोस्तों।